चौथा पाठ, गुब्बारे पर चीता, पृष्ठ संख्या सत्रह से बाईस तक। अब सुनिए कहानी गुब्बारे पर चीता। मैं तो ज़रूर जाऊँगा, चाहे कोई छुट्टी दे या ना दे। बलदेव सब लड़कों को सर्कस देखने चलने की सलाह दे रहा है। बात यह थी कि स्कूल के पास एक मैदान में सर्कस पार्टी आई हुई थी। सारे शहर की दीवारों पर उसके विज्ञापन चिपका दिए गए थे। विज्ञापन में तरह-तरह के जंगली जानवर अजीब-अजीब काम करते दिखाए गए थे। लड़के तमाशा देखने के लिए ललचा रहे थे। पहला तमाशा रात को शुरू होने वाला था, मगर हेडमास्टर साहब ने लड़कों को वहाँ जाने की मनाही कर दी थी। इश्तिहार बड़ा आकर्षक था। आ गया है, आ गया है। जिस तमाशे की आप लोग भूख प्यास छोड़कर इंतज़ार कर रहे थे, वही बंबई सर्कस आ गया है। आइए और तमाशे का आनंद उठाइए। बड़े-बड़े खेलों के सिवा एक खेल और भी दिखाया जाएगा, जो न किसी ने देखा होगा और न सुना होगा। लड़कों का मन तो सर्कस में लगा हुआ था। सामने किताबें खोले जानवरों की चर्चा कर रहे थे। क्यों कर शेर और बकरी एक बर्तन में पानी पिएँगे और इतना बड़ा हाथी पैर गाड़ी पर कैसे बैठेगा? पैर गाड़ी के पहिए बहुत बड़े-बड़े होंगे। तोता बंदूक छोड़ेगा और बन मानुष बाबू बनकर मेज पर बैठेगा। बलदेव सबसे पीछे बैठा हुआ अपनी हिसाब की कॉपी पर शेर की तस्वीर खींच रहा था और सोच रहा था कि कल शनीचर नहीं, इतवार होता तो कैसा मज़ा आता। बलदेव ने बड़ी मुश्किल से कुछ पैसे जमा किए थे। मना रहा था कि कब छुट्टी हो और कब भागूं। हेडमास्टर साहब का हुक्म सुनकर वह जामे से बाहर हो गया। छुट्टी होते ही वह बाहर मैदान में निकल आया और लड़कों से बोला, मैं तो जाऊँगा, ज़रूर जाऊँगा, चाहे कोई छुट्टी दे या ना दे। मगर और लड़के इतने साहसी न थे, कोई उसके साथ जाने पर राज़ी न हुआ। बलदेव अब अकेला पड़ गया।
मगर वह बड़ा जिद्दी था। दिल में जो बात बैठ जाती, उसे पूरा करके ही छोड़ता था। शनीचर को और लड़के तो मास्टर के साथ गेंद खेलने चले गए। बलदेव चुपके से खिसक कर सर्कस की ओर चला। वहाँ पहुँचते ही उसने जानवरों को देखने के लिए एक आने का टिकट खरीदा और जानवरों को देखने लगा। इन जानवरों को देखकर बलदेव मन में बहुत झुंझलाया। वह शेर है। मालूम होता है महीनों से इसे मलेरिया बुखार आ रहा हो। वह भला क्या बीस हाथ ऊँचा उछलेगा और यह सुंदर वन का बाग है, जैसे किसी ने इसका खून चूस लिया हो। मुर्दे की तरह पड़ा है। वाह रे भालू, यह भालू है या सुअर? और वह भी काना, जैसे मौत के चंगुल से निकल भागा हो। अलबत्ता चीता कुछ जानदार है और एक तीन टांग का कुत्ता भी। यह कहकर बड़े ज़ोर से हंसा। उसकी एक टांग किसने काट ली? दुम कटे कुत्ते तो देखे थे, पैर कटा कुत्ता आज ही देखा, और यह दौड़ेगा कैसे? उसे अफसोस हुआ कि गेंद छोड़कर यहाँ नाहक आया, एक आने पैसे भी गए। इतने में एक बड़ा भारी गुब्बारा दिखाई दिया। उसके पास एक आदमी खड़ा चिल्ला रहा था, आओ, चले आओ, चार आने में आसमान की सैर करो। अभी वह उसी तरफ़ देख रहा था कि अचानक शोर सुनकर वह चौंक पड़ा। पीछे फिरकर देखा तो मारे डर के उसका दिल काँप उठा। वही चीता न जाने किस तरह पिंजरे से निकलकर उसी की तरफ़ दौड़ा चला आ रहा था। बलदेव जान लेकर भागा। इतने में एक और तमाशा हुआ। इधर से चीता गुब्बारे की तरफ़ दौड़ा। जो आदमी गुब्बारे की रस्सी पकड़े हुए था, वह चीते को अपनी तरफ़ आता देखकर बेतहाशा भागा। बलदेव को और कुछ न सूझा तो वह झट से गुब्बारे पर चढ़ गया।
चीता भी शायद उसे पकड़ने के लिए कूदकर गुब्बारे पर जा पहुँचा। गुब्बारे की रस्सी छोड़कर तो वह आदमी पहले ही भाग गया था। वह गुब्बारा उड़ने के लिए बिल्कुल तैयार था। रस्सी छूटते ही वह ऊपर उठा। बलदेव और चीता दोनों ऊपर उठ गए। बात की बात में गुब्बारा ताड़ के बराबर जा पहुँचा। बलदेव ने एक बार नीचे देखा तो लोग चिल्ला चिल्ला कर उसे बचने के उपाय बतलाने लगे। मगर बलदेव के तो होश उड़े हुए थे। उसकी समझ में कोई बात न आई। ज्यों-ज्यों गुब्बारा ऊपर उठता जाता था, चीते की जान निकली जाती थी। उसकी समझ में न आता था कि कौन मुझे आसमान की ओर लिए जाता है। वह चाहता तो बड़ी आसानी से बलदेव को चट कर जाता, मगर उसे अपनी ही जान की फ़िक्र पड़ी हुई थी। सारा चीतापन भूल गया था। आखिर वह इतना डरा कि उसके हाथ पाँव फूल गए और वह फिसलकर उल्टा नीचे गिरा। ज़मीन पर गिरते ही उसकी हड्डी पसली चूर चूर हो गई। अब तक तो बलदेव को चीते का डर था। अब यह फ़िक्र हुई कि गुब्बारा मुझे कहाँ लिए जाता है। वह एक बार घंटा घर की मीनार पर चढ़ा था। ऊपर से उसे नीचे के आदमी खिलौनों से और घर घरौंदों से लगते थे, मगर इस वक्त वह उससे कई गुना ऊँचा था। एकाएक उसे एक बात याद आ गई। उसने किसी किताब में पढ़ा था कि गुब्बारे का मुँह खोल देने से गैस निकल जाती है और गुब्बारा नीचे उतर आता है, मगर उसे यह न मालूम था कि मुँह बहुत धीरे-धीरे खोलना चाहिए। उसने एकदम उसका मुँह खोल दिया और गुब्बारा बड़े ज़ोर से गिरने लगा। जब वह ज़मीन से थोड़ी ऊंचाई पर आ गया तो उसने नीचे की तरफ़ देखा, दरिया बह रहा था। फिर तो वह रस्सी छोड़कर दरिया में कूद पड़ा और तैरकर निकल आया। लेखक प्रेमचंद। अभ्यास। शब्दार्थ। नाहक, बेकार में।
दरिया, नदी, जानदार, ताकतवर, सलाह, मशवरा, राय, आकर्षक, दूसरों का ध्यान अपनी ओर खींचने वाला, जामा, कपड़ा, तमाशा, मनोरंजन, इश्तिहार, विज्ञापन, बेतहाशा, तेज़ी से, बिना इधर उधर देखे, फ़िक्र, चिंता, दुर्दशा, बुरी हालत, हिसाब, गणित। एक, कहानी से क, हेडमास्टर साहब ने बच्चों को सर्कस में जाने से क्यों मना किया होगा? ख, सर्कस के बारे में कौन-कौन सी अफवाहें फैली हुई थीं? ग, बलदेव सर्कस में जाकर निराश क्यों हो गया? घ, बलदेव और चीता दोनों गुब्बारे पर ऊपर उठते जा रहे थे, फिर भी चीते ने बलदेव को कोई नुकसान क्यों नहीं पहुँचाया? ण, कहानी के इस वाक्य पर ध्यान दो। इतने में उसे एक बड़ा भारी गुब्बारा दिखाई दिया। तुम्हें क्या लगता है कि गुब्बारा भारी होता है? लेखक ने उसे भारी क्यों कहा है? दो, सोचो और बताओ। क, गुब्बारे में से हवा निकलने पर वह नीचे क्यों आने लगता है? ख, स्कूल में तुम्हें क्या-क्या करने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है? ग, क्या तुमने अपने आसपास के जानवरों की दुर्दशा देखी है? उसके बारे में बताओ। घ, सर्कस में जानवरों के करतब दिखाए जाते हैं, उनके प्रति क्रूरता बरती जाती है। क्या ऐसे सर्कस को मनोरंजन का साधन माना जा सकता है? सर्कस को स्वस्थ मनोरंजन का साधन बनाने के लिए क्या किया जाना चाहिए? तीन, मुहावरे। इन वाक्यों को सुनो, उनमें इस्तेमाल हुए मुहावरों को अपने ढंग से इस्तेमाल करके कुछ और वाक्य बनाओ। क, बलदेव के तो होश उड़े हुए थे। इसमें मुहावरा है होश उड़े हुए। ख, बलदेव के दिल में जो बात बैठ जाती, उसे पूरा करके ही छोड़ता। इस वाक्य में मुहावरा है, बात बैठ जाती। ग, वह इतना डरा कि उसके हाथ पाँव फूल गए। इस वाक्य में मुहावरा है, हाथ पाँव फूल। घ, ऐसा लगा जैसे किसी ने चीता का खून चूस लिया हो। इस वाक्य में मुहावरा है, खून चूस लिया। ण, बलदेव का दिल काँप उठा। इस वाक्य में मुहावरा है, दिल काँप उठा। चार, तुम्हारी बात। क, तुम्हारे स्कूल से भागने के कौन कौन से बुरे परिणाम हो सकते हैं? ख, किसी चीज़ के प्रचार के लिए विज्ञापन का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? ग, तुम भी सड़क सुरक्षा, प्रदूषण और शिक्षा के बारे में विज्ञापन बनाकर अपने मित्र को दिखाओ तथा पूछो कि उसे तुम्हारा विज्ञापन पसंद आया या नहीं। कारण भी पूछो। पाँच, समझो। अजीब अजीब, धीरे धीरे, अभी अभी, ज्यों ज्यों, चूर चूर, हिसाब किताब, जब तब, खेल तमाशा, भूख प्यास, हड्डी पसली।